हरहर महरेव अकर आप चालधाम की यतरा कम से कम दिन में करना चाते है तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक्स तुड़ा है आज में आपको पताने वालों की αप किस तरह कम से कम दिन में अपनी चालधाम की यतरा कर सकते हैं እ लिटर ये स्टार्ट करते अपना टॉपिक जैसा कि आप सभी को मौलूम ये 22 अपर ऐसे चारधाम की यात्रा थूर हो रही है और आप में से काफी लोग पहले से अपना प्लान बना चुके हैं काफी लोगों ने अपनी आफ्ट बूक कर राखीcling, लेकिन उनका ये कहना कि हम पनी ट्रेन बूक कर रही है उसमें हमारे दिन कम लग रहे है यानी जो चारधाम की यात्रा होती है, नो दिन ही होती है या फिर दस दिन की होती है लेकिन हमारा चो ट्रेन का टिकट है वो हमने इससे पहले का कर रखा है तो जैसा कि आपको याद होगा देखिए मैंने एक वीडियो अप्लोड किया था जिसमें मैंने चारथा म्यात्रा से जोड़ी पूरी step by step जानकरी बता रखे थी कैसे जाये कहां रोके कितने दिल लगेंगे ये पूरी जानकरी देखिए मैंने अपने इस वीडियो के मात्रम से दिती लेकिन मैंने इसके अंदर पूरा 9 दिन का आपको टूर प्लान बताया था कि आप किस तर लेकिन आज मैं आपको कम से कम दिन में चारथा म्यात्रा पूरी करने की जानकरी देने वाला हूँ चारथा म्यात्रा करने के लिए जो मैं आपको प्लान बताने वाला हूँ वो मैं आपको हरिद्वा से बताने वाला हूँ हर कोई हरिद्वार आके ही अपनी चारथाम की या यातारा श्राट करता है तो देखिए जो ये मेरा प्लाण रहेगा ये हरीद्वास से रहेगा, अगर आप दिरादून से भी करना चाहते हैं, जो सेम प्लांज, तो सबसे पहले तो आपको hal harsh द आना होगा, फिर वहां से अपनी यातरा श्टार्ट करने के बात ही अपनी चालध्रां की यात्रा की सुर्वात करते हैं तो हरीद्वार आने की बात आपको काफी जगा हरिद्वार में घूमने का मौकर मेरता है हरकी पैड़ी पे आप जाके इसनान कर सकते हैं और साम की आती देख सकते हैं साती सात मंसा तेवी और चड़ी तेवी आप वहां हरिद्वार में घूम सकते हैं अगर आपके पास टाई में तो आप भातमाता मंदिर भी घूम सकते हैं तो आप same day अपनी चारधाम की यात्रा start कर सकते हैं लेकिन अगर आप को 2 या 3 हरिद्वार में आने बज जाते हैं फिर तो आपको एक इस्टे हरिद्वार के अंदर ही करना होगा तो जो मैं आपको प्लान बता रहा हूँ मैं हरिद्वार से ही बता रहा हूँ यानि वन डे हमारा हरिद्वार ही होगा और आपको हरिद्वा से सिधा बरकोड जाना है हरिद्वा से बर्कोट की दूरी लगबक 220 किलोमेटर है और फिर आपको बर्कोट से सेम दे जानकी चट्टी जाना है, बर्कोट से जानकी चट्टी जाने में लगबक आपका दो घंटा लगता है, देट से दो घंटा लगता है, तो आप हरिद्वा से सुबह मॉर्णिंग में अकर पाच बज़े भी निकलते हैं, तो आठ से नो घंटे के अंदर आप जान की चट्टी पोच जाएंगे, तो आपको ध्यान रखना है, अकर आपको कम से कम दिन में अपनी यात्रा करनी है, तो सबसे पहला दिन आपको जान की चट्टी पोच नहीं होगा, और इस जो आप यात्रा करेंगे, इस यात्रा में आपको सुबह मौर्णिंग में चार या पाच बज़े हरिद्वा से निकल जाना है, और वैसे भी देखिए मैं में तो गर्मी का सीजन होता है, तो गर्मी में दिन भी जलडी निकल आता है, तो आप जितना जलडी निकलेंगे, उतना benefit कुछ लोग होते हैं, वो कन प्रियाक होते विए फिर बरकोट जाते हैं, वो उनको लंबा रूट पड़ता है, यह देखें मैंने Google पर सर्च किया हरीद्वास बरकोट, एक तो आपका रूट यह है जो की आपका देलादून से होते विए जाता है, और यह मनसुरी होते विए आपका रूट जाता है, यह जो आपका रूट है, यह छोटा रूट है, लगबक आपके यहां 6 घंटे आपको यहां लग जाते हैं, लेकिन कुछ लोग इस वाले रूट से नहीं जाते हैं, कुछ लोग देवप्रियाक वाले रूट से जाते हैं, मैं आपको दिखा रेता यह देखे मैंने हाँ देव प्रियाक देखा इसको मैं थोड़ा ओपर कर रहता हूँ तो यह देखे यह हरिद्वा से यह रिशिकेश होते हूए यह फिर देव प्रियाक होते ही जाते है यह आपको काफी लंबा रूट पड़ता है लगबक यहां आपके 10 घंटे लग जाते हैं लेकिन आप इस वाले रूट पर नहीं जाएंगे आपको जो रूट पकड़ना है व और देन फिर आपको बरकोट से जानकी चट्टी जाना है यहां देखिए मैं बरकोट से जानकी चट्टी लिख रहा हूँ तो लगबक यह हमको 8 घंटे शो कर रहा है अगर मान लिया आप हदीत द्वा से मॉर्णिंग में 5 बज़े भी निकए जाते हैं और बीच में आप ए जानकी चट्टी में यानि आपको जानकी चट्टी में ही अपना इस्टे करना होगा पहला दिन और सुबह आपको हरी दवा से जल्दी निकरना होगा अगर आप लेट हो गए तो फिर तो बहुत मुश्किल हो रहा है कि आपको बरकोट जाकर ही इस्टे करना होगा लेकिन य जो मैं प्लान बता रहा हूँ, उन लोगों के लिए बता रहा हूँ, जो कम से कम दिन में अपनी यात्रा करना चाते हैं, तो देखिए, पहला दिन तो हमारा हो गया कि हम जानकी चट्टी गए और हमने इस्टे कर लिया, आट-नो घंटे का आपका सफर है, मैं दस घंटे भी मा बहुत राम से पहुँच जाएंगे, तो एक दिन हमारा किलियर हो गया, इसके बाद आती है दूसरे दिन की बारी, तो दूसरे दिन आपको चान की चट्टी से यमनोत्री जाना है, चान की चट्टी से यमनोत्री लगबक 6 किलिमेंटे दूर है और आपको 4 घंटे वहां गए जाएंगे, वैसे भी देखी, दिन निकल आता है, पाच बी तक, अगर आप पाच बज़े भी वहां चान की चट्टी से निकले गए, तो फिर नो या दस बी तक आप यमनोत्री पहुच जाएंगे, और दो या तीन घंटे दिने की बाद यमनोत्री में, अगर आप वह महां से एक बज़े भी चलते हैं, तब भी आप बरकोट वापस सामकी पाच एच्छे वह तक बहुत राम से आ सकते हैं, यानि दूसरे दिन आपको बरकोट आना है, और फिर बरकोट में ही आपका नाइट इस्टे होने वाला है, बरकोट में भी आपको देखिए, जी एमन क रूम मिल लाएंग, इसकी बोकिंग किस तरह की जाती है, इसी वीडियो में चल्दी ही अपलोट कर दूँगा, तो दूसरा दिन हमारा यमनोत्री हो गया, हमने यमनोत्री की दर्शन कर लिए और हम वापसी बरकोट आ गए, अब आती है पारी तीसरी दिन की, तो तीसरी दि देखिए, आपको गंगोत्री के लिए बरकोट से निकल जाना है, बरकोट से आपको शिता गंगोत्री लग जाना है, बरकोट से जो गंगोत्री की दूरी है, लगबक 180 किलोमेटर दूर है और आपका है छे घंटा लगने वाला है, तो आप जो तीसरी दिन है, बरकोट से पहुत राम से में एक बचे भी मानना हूँ अगर आप बीच में कहीं रुख गए, फोटो फाटो खीशने रुख गए, आपने एक घंटा पर बात कर दिया या कहीं आप जाम में फस गए, तब भी आप गंगोत्री एक बचे बहुत राम से पहुच जाएंगे, अगर आप सु मॉर्णिंग में जल्दी ही निकरना होगा, तब ही जाके आप सही टाइम पे सही धाम पहुच सकते हैं, वरना फिर आपका पूरा प्लान है, वो पूरा का पूरा प्लान बिगड़ जाएगा, तो तीसरा दिन हमारा गंगोत्री हो गया, अकर आप दो बज़े भी गंगोत्र पहुच के तो आपके पास बहुट टाइम होगा, गंगोत्री माता के दर्सन करने में और वहाँ काफी जड़ा टाइम बिताने में, आप चाहें तो वहाँ इसनान भी कर सकते हैं, काफी लोग वहाँ जागे इसनान करते हैं नदी में, आप चाहें तो इसनान कर सकते हैं, सा जीमेन के रूम मिल जाते हैं, जीमेन के लाव आपको लोकल जो वहां के हैं, होटर और ध्रमसार वह भी बहुत राम से मिल जाएगी, तो गंगोत्री में आपको किसी पितागी रहने में कोई परेशाणी नहीं आने वाली, तो तीसर दिन जो हमारा है, वो गंगोत्री हो गया, अब बात आती है, चोथे दिन की, तो चोथे दिन में देखिए, अकसर लोग क्या करते हैं, गंगोत्री अपना टाइम ज्यादे बिताते हो, उसके बाद फिर वो वाप्सी उतरकासी आयते हैं, तो देखिए, तीसर दिन आप अगर जल्दी गंगोत्री धाम पहुंच जाते है, आपको गंगोत्री सीजा सोनप्राक के लिए जाना है, आपको ना तो उतरकासी रुखना है, ना ही गुपकासी रुखना है, अब बात आते है कि आखिए, गंगोत्री से सोनप्राक की दूरी कितनी है, तो देखिए, गंगोत्री से जो सोनप्राक की दूरी है, लगवग कहीं रुखते हैं तो आप 12 से 13 घंटे मान के चड़िए तो लगबक हमारा ये वही रूट है जो आपको सौन प्रियाक से बतिना जाने में टाइम लगता है सेम आपका ये वही रूट है तो आपको चोथे दिन गंगोती से सीधा सौन प्रियाक के लिए निकल जाना है अकर अगर आप सौन प्रियाक नहीं भी पहुच पाए तो आप सेम दे चोथे दिन गुप्त कासी तो पहुची जाएंगे और गुप्त कासी से सौन प्रियाक जाने में लगबक आपका एक से डेरी घंटा लग जाता है तो मैं तो आपको देखी ये ही सजेशन करूँगा कि आप चोथे दिन सिधा गंगोर्थी से सौन प्रियाक के दिन निकली है जिसमें आपका मैं मान के चाड़ रहा हूं 12 घंटे लगने वाले हैं वैसे भी देखी गर्मियों का टाइम में सुपह मौर्णिंग में जल्दी दिन निकलाता है और चो दिन होते काफी लंबे होते हैं आपको केशी भी तरह कि कोई प्रॉड्ब्म नहीं आने वाली है तो यह हमारा में चौता दिन है हमने इसी के अंदर अपना प्लान कम कर लिया अब देखिए चौता दिन हमारा हो गया है चौतीं देखिए आप चाहाएं तो गुप्त कासी भी पोंच सकते हैं लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप सौनप्याग पोशने की कोसिस करिए किकि आपका पहुं चाहरा टाइम अगले दिन बचने बाला है तो हमारा देखे एक नाइट इसे या तो आपका सौनप्याग होगा या फिर आपका गोरे कुंड होने वाला है तो फिलाल तो देखी मैं आपका नाइट इससे सॉन प्राक की मान की चाड़ा हूँ और सॉन प्राक में भी आपको देखे जी एमेन या फिर नॉर्मा होटल बहुत राम से मिल जाते हैं लेकिन वहाँ थोड़े अगर आप होटल लेंगे तो थोड़ा आपको महंगा मैं तो आपको यही सजेशन करूँगा कि आप जी एमेन की बकिंग पहले शी एडवांस में करके चलिए ताकि आपको केशी तरह की कोई प्रॉल्म ना है हाला कि आप वहाँ जाएंगे तो आपको डॉमेंटी टाइप के जो सिंगल बैड है वह भी बहुत अराम से मिल जाते महां किसी तरह की कोई प्रॉल्म नहीं होती सोन प्रियाग में तो चोथा दिन देखी हमने कवर कर लिया आपना हम सिधा घुप्त कासी या फिर सोन प्रियाग पोज़ गया और हमारा एक नाइट से सोन प्रियाग हो गया अब देखी जो लोग हेलिकोटर से जाते उनको तो से सी जाना पड़ेगा तो अगर आपने हेलिकोटर की वकिंग कर रखी तो आप गुप्त कासी फाटा से ही अपना नेक्स्ट अपना केटाना धाम जाके और फिर वापसी आ सकते ही लेकिंग जो लोग पैदल जाना चाते है या फिर घोड़े पार्की से जाना चाते है उनको सौनप्रियाग या फिर गोरिकुण जाके ही इस्टेक करना पड़ता है तो यहां मैं अपना चोथा दिन सौनप्रियाग मान की चल रहा हूं तो हमारा चोथा दिन सौनप्रियाग हो गिया इसकी बात हमारा जो पाट्वय दिने आपको गुप्त कासी से गोरिकुण जाना हो तो आपको गोरीकुंट पोश्चन होगा, जिसमें आपका लगपक दीज घंटा लग जाता है, लेकिन अगर आप सोन पर आगे तो आपका कम से कम 10-15 मिड़े आप गोरीकुंट पोश्च जाएंगे, ठीक है, उसके बाद सोन पर आकसी आपको गोरीकुंट के लिए जीप मिल जो कि आपका 30-50 मिड़े चाल लेती है और आपको गोरीकुंट छोट देगी, उसकी बाद फिर आपको गोरीकुंट से केतानाथ धाम जाना है, गोरीकुंट से जो केतानाथ की दूरी लगए 18 किलोमेटर है, और वहां आपके कम से कम 8 घंटे लग जाते हैं अगर आप पैद सुरू करेंगे, तो आपको काफी याना टाइम केताना धाम में बिताने को बीच जाएगा, और जो नाइट की यात्रा होती है, उस सच में एक यारगार वरी वाली यात्रा होती, वैसे देखें, जो केताना धाम या चाल धाम की यात्रा है, उसमें तो आपको काफी सार पहुचे उसके बाद फिर केताना धाम में जितना टाइम बेताना चाहिए और उपर वहां बहरोनाजी का मंदिर आप चाहे तो वहां पी जा सकते हैं क्योंकि वहां जाने में पाशे 10 मिल लगते हैं जादा टाइम नहीं लगता है खेर अपनी यातर से लग वीडियो में ज़िदी अफ्लोट करने वाला हूं जिसे मैं आपको बताऊंगा कि मैंने केतानाथ की यात्रा पे किस हमें चड़ाई थूरू की थी किस हमें पहुचा था और क्या के मैंने वहां किया था तो देखी 5 दिन हमारा क्लियर हो गया 5 दिन हम केतानाथ पहुचे और हमने केतानाथ धाम में इस्टे कर लिया और देखी केतानाथ धाम में भी आपको GMN की रूम बहुत राम से मिल जाते हैं आप चाहे तो वहां टेंट पे भी रूप सकते हैं टेंट का जो प्राइस लिए लगवग 500 के आसपा से और जो GMN का जो बैड ह है उसका प्राइस लगवग 200 के आसपा से बाकी और भी वहां धर्म सारे लोज है लेकिन थोड़े महंगी पड़ते हैं लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जिने ज्यादा पैसे देने में किसी भी तरह की कोई प्रोडम नहीं होती तो ज्यादा से ज्यादा पैसे थे कि बहुत दुटतासे वहां रोग जाते हैं 55 दिन देखि हमारा यहां पूरा हो चुका है 45 दिन हमने अपनी किताना धाम के आतरा पूरिकर लिया और अब तक आपने ध्यान दियाओगा हम हर धाम के अंदर रुके हैं चाए वह गंगोत्री हो चाए वह यमनोत्री हो यमनोत्री में दे इस्टे कर लियां अब बात आती है जहटे दिन देखे आप को किताना से नीचे स्व प्याक आजाना है अगर आप सुफह देखिए साधी बज़े भी किताना धाम से निक्रते हैं आप 12 दिन अब बाताव चयए हैं आप 12 तक पहोंत अरह हम से निकल सकते हैं और फिर आपको रस्ते में कहीं रुखना होगा आप उसी दिन बतिना धाम नहीं पहुच सकते तो के दाना से सोन प्याग आने में आपका कम से कम 5-6 गंटा लग जाता है और आप चाहें तो नाइट इससे सोन प्याग कर सकते या फिर अगर आपके पास गाड़ हम बात करते हैं साथी दिन की मान लिए आप सोन प्याग रुके और सोन प्याग से आप बतिना धाम चाते हैं तो यहां जो सोन प्याग से बतिना धाम की दूरी है वह है 224 किलो मेटर आप चाहें तो गूगल कर लिजिए और इसमें आपका 10-12 गंटे लगने वाला है मैं 12 ग पूजा देखिए जो भी आपका मने वो कर सकते हैं लेकिन अगर आप छटे दिन निकल जाते हैं तो आप फिर बतिना धाम सुबह मौडनिंग में कम सखम आप यह मान की चाड़िए 12 बशे तक बहुत अनाम से पोच जाएंगे तो 12 बशे लेकि आपके पास बहुत टाइम हो होगा महा 화ण गरम छोट में इस्नान करने का मंदिर में दर्शन करने का आप साथ्वे दिन व्युक्त फारी हो जाएंगे बतिना धाम के दर्शन करके ऋ पर निर्ट भी और हमना देखिकर आप दिन नश्यal धाम करने वाले अब तक हमने अपनी यात्र हैं कि दोरान हर धाम में किया है हमने किसी भी धाम में इस्टे को मिस्ट नहीं किया है तो देखिए 7 दिन हमारा बंदिना धाम हो गया बंदिना धाम में भी आपको GMVN की रूम मिल जाते हैं आप चाहे तो होटर बुकिंग कर सकते हैं मैंने ओडेटी इसका एक वीडियो अप्लोड कर रखा है जिस लगबग 312 किलोमेटर है आप में देखा था हमने गंगोति से सौनप्याग करते हैं तो 300 से ओपर की हमको हां किलोमेटर मिले तो और मैंने उस टाइम बोला था कि यह जो आपकी दूरी है लगबग वही दूरी है जो कि आपकी सौनप्याग से होती है बंदिनात के लिए ले लिकिन आपको यहां बंदिनासी हरीद्वार की भी सेही मिलने वाली है और आपके 9 से 11 घंटे यहां लगने वाले है अगर आप बंदिनासी पर 5 बीटे भी निकल जाते तो आप साम की 5 बीट तक पहुत राम से हरीद्वार पहुँच पाएंगे अगर मान लिया आप 12 लाकि रहने में कोई प्रोड़म नहीं आने आड़ी काफी होटल काफी होटल काफी धरमसाला है जहां आपको सोने की सीधा मिल जाती है तो देखिए हमने जो अपनी यात्रा बनाई है वो बनाई है आठ दिन में आठ दिन के अंदर आप अपनी यात्रा बहुत राम से पूर होनी है वो मैंने आपको बता रहे कि आप आठ दिन में कैसे पूरी कर सकते हैं और इससे कम तो मुझे नहीं रगता कि आप कर पाएंगे क्योंकि जितने भी धाम है समय दूरी बहुत जा रहा है और अगर आप सुबह मॉड्लिंग में पाज बजे निकलते हैं तब ही जाके आप अपनी यात्रा इतना जल्दी पूरा कर पाएंगे लेकिन अकर आप किसी भी दिन लेट हो गए आप 10 या 11 बजे या फिर 8 बजे या फिर 9 बज करना है बाकी अगर आपको यात्रा थे जोड़ी किसी भी तरह की कोई जानकाई चाहिए या फिर आपको बुकिंग करवा नहीं है अपनी बस की गाड़े की या फिर पंजी करना है तो आप मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं मैं आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा आपकी हर त कोश इतना ही हरर महादेव